हनी पोटैटो तो आपने कई बार खाई होगी, आज जो नाश्ता है वो हनी पोटैटो से कहीं ज़्यादा टेस्टी है। ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है और एक बार आपने इसे खा लिया तो आपका फेवरेट हनी पोटैटो ना होकर के ये हनी पनीर हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा सा लगता है, बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
हनी पनीर बनाने के लिए हमने ले लिया है पनीर। ये घर की बनी हुई पनीर है, तो वैसे भी ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। आप चाहे तो मार्केट से भी ले सकते हैं या घर पर पनीर आसानी से बना सकते हैं। पनीर को हमें छोटे छोटे नन्हे मुन्ने टुकड़ों में काट लेना है। ये नन्ही मुन्नी सी पनीर काट लेंगे तो ये नाश्ता ज़्यादा ही टेस्टी बनेगा। बाकी आप बड़े रखना चाहते हैं तो बड़े भी पीस काट सकते हैं। पनीर को डालेंगे मिक्सिंग बाउल में। इसमें हम डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ा सा नमक डालना है। दो चम्मच के करीब हम मैदा डालेंगे और दो चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर डालेंगे। इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। पहले हम इसे चम्मच से ऐसे ही मिला लेंगे बिना पानी डाले, जितना पनीर में ये चिपक सकता है ऐसे ही चिपक जाए। फिर हम पानी का थोड़ा सा छींटा डालकर इसे अच्छे से मिलाएंगे। वैसे एक सीक्रेट बताती हूँ, पनीर को जब भी काटे उसे धुल ले और धुलने के बाद उसका पानी निकल जाए, थोड़ा थोड़ा सा पानी उसमें बस लगा रहे तभी उसमें ये मैदा और कॉर्नफ्लोर डाल दें, तब हमें पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा पानी डाल दिया जाए, इसकी एक मोटी सी लेयर तैयार हो जाए, तब बहुत थोड़ा सा पानी का छींटा डालेंगे, इसे चम्मच से मिला लेंगे या यूँ इसे मिक्सिंग बाउल में उछाल उछाल कर भी मिला सकते हैं। इसमें अच्छी सी कोटिंग हो गई है। पनीर में कॉर्नफ्लोर और मैदा अच्छे से चिपक गया है। अभी हम इसको डीप फ्राई करेंगे। कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है। आपको जो भी तेल खाना पसंद हो वो तेल डाल सकते हैं। मैंने मूंगफली का तेल यूज किया है। इसमें हम एक एक पनीर डालते जाएंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। अगर कोई पनीर आपस में चिपक भी जाती है तो उसे आप डीप फ्राई करने के बाद भी अलग कर सकते हैं। इसे डीप फ्राई करते समय ये ध्यान देना है कि गैस का फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है। मीडियम या लो फ्लेम पर इसे डीप फ्राई करेंगे तो ये एकदम क्रिस्पी सी बनेगी, बहुत ही बढ़िया सा इसमें क्रंची क्रंची सा टेस्ट आएगा। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पर या लो फ्लेम पर ही निकालना है। हाई फ्लेम पर करेंगे तो ये जल्दी से सुनहरी तो हो जाएगी पर अच्छी सी कुरकुरी नहीं बनेगी। पनीर को हल्की सी सुनहरी होने तक डीप फ्राई करना है। इसे अलट पलट कर अच्छे से हम डीप फ्राई कर लेंगे ताकि एक बराबर से सुनहरी हो जाए। पनीर हल्की सुनहरी हो गई है, इसे हम निकाल लेते हैं। और जो कढ़ाई में तेल ज़्यादा है इसमें से हम थोड़ा सा तेल निकाल लेंगे, बाकी इसी तेल में ही हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तेल गरम है, इसमें हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हमें हल्का सा ही सुनहरा करना है। प्याज हल्की सुनहरी हो जाए तभी इसमें अदरक, लहसुन और मिर्ची को दरदरा करके डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है।
और लहसुन अदरक का थोड़ा सा कच्चापन रहना चाहिए तो इसे बाद में ही डालें। अदरक लहसुन का टेस्ट इसमें अच्छा सा आना चाहिए तो अदरक और लहसुन को थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालें। एक मिनट इसे प्याज के साथ हमने भून लिया है। अब हम इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे। शिमला मिर्च आप एक या डेढ़ शिमला मिर्च के करीब डाल सकते हैं। एकदम बारीक काट कर डालें। शिमला मिर्च के साथ ही हम डालेंगे कॉर्न, यानी कि मकाई के दाने। आप फ्रोजन कॉर्न भी यूज कर सकते हैं या आप ताज़े कॉर्न भी यूज कर सकते हैं। बस इसके दाने एकदम मुलायम से होने चाहिए। अब हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। नमक डालेंगे स्वादानुसार। जितना भी तीखा आपको खाना पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें डाल सकते हैं चिली सॉस। और अच्छा सा कलर, बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए इसमें हम डालेंगे टमाटो केचप, दो चम्मच के करीब सोया सॉस भी डालेंगे। सोया सॉस आप इसका कलर जितना डार्क करना चाहते हैं उतना डाल सकते हैं। पहले थोड़ा सा ही डालें, अगर आपको इसे और डार्क बनाना है तो थोड़ा सा बाद में यूज कर सकते हैं। सारी चीज़ों को एक मिनट तक अच्छे से मिलाते हुए भून लेंगे। शिमला मिर्च का क्रंच जाना नहीं चाहिए, यानी कि इसे गलाना नहीं है, बस हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। सारी चीज़ों को अच्छे से हमने एक मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर का घोल। ये घोल हमने पानी में डालकर तैयार कर लिया है। एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को पानी में घोलें और इसको थोड़ा-थोड़ा करके डालें। इसे फटाफट से चलाते जाएं। कॉर्नफ्लोर को भी हमें अच्छे से मिला लेना है। जब इसमें ये सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए तब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना डालना है कि ये पनीर इसमें जाए और अच्छे से इस पनीर के साथ ये सारी चीज़ें बस मिल जाए। इसे हमें बिल्कुल जूसी नहीं बनाना है, एकदम सा लिपटा हुआ बनाना है। तो कॉर्नफ्लोर में भी उबाल आ गई है, इसका कलर थोड़ा अभी हल्का लग रहा है। इसमें हम थोड़ा सा सोया सॉस और डालेंगे ताकि इसका कलर थोड़ा और डार्क हो जाए। ये देखिए अब एकदम बढ़िया सा कलर आ गया है, सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं। अब हम इसमें पनीर डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिलाएंगे। पनीर के साथ इसे हम दो मिनट तक और पकाएंगे। एकदम लो फ्लेम कर दें, नहीं तो ये जल्दी से सूख जाएगी और अच्छी सी नहीं पकेगी। तो अभी इसको हमने दो मिनट तक अच्छे से भून लिया है एकदम लो फ्लेम पर। सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं। आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम बना रहे हैं हनी पनीर, तो अभी हमें इसमें डालना है शहद। शहद हम तीन चार चम्मच के करीब डालेंगे ताकि इसमें शहद का टेस्ट अच्छा सा आ जाए। और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही मज़ेदार लग रहा है ये देखने में, लग रहा है मैं इसे जल्दी से खा लूँ। शहद को भी हमने अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें का टेस्ट एकदम बढ़िया वाला बन गया है, टेस्ट बैलेंस हो गया है शहद की वजह से। बढ़िया सा शहद का भी टेस्ट है, खट्टा मीठा सा तीखा सा बढ़िया सा फ्लेवर है इसका। तो अभी इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे, क्योंकि इसे गर्मा गर्म खाने का जो मज़ा है वो ठंडा होने पर नहीं। इतना टेस्टी हनी पनीर देख करके तो आपके मुंह में भी पानी आ गया होगा। तो फिर देर किस बात की, उस पानी को गट कर जाइए और ऐसे ही हनी पनीर बनाने की सोचिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। एक बार बना करके खाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये हनी पनीर कैसी लगी और टेस्टी लगी हो तो एक बढ़िया सा लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो है ना एकदम जोरों की भूख को मिटाने वाली टेस्टी टेस्टी रेसिपी।
मिलते हैं ऐसी ही एकदम टेस्टी टेस्टी नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।